सो हेलो फ्रेंड्स, मैं एक और कॉलेज के रिव्यू के साथ आ चुका हूँ और इस कॉलेज का नाम है city college of commerce and business administration. तो एक नया कॉलेज है, बहुत अच्छा कॉलेज है, तो चलिए इसका रिव्यू लेते हैं। तो हर वीडियो की तरह इस वीडियो में हम लोग क्या क्या बात करेंगे उस पर पहले डिस्कस कर लेते हैं। ये हम लोग की आदत है, डिस्कस करना ज़रूरी है। तो सबसे पहला लोकेशन, लोकेशन डिस्कस करेंगे कहाँ पे है ये कॉलेज। इसके बाद डिस्कस करेंगे हम लोग कोर्स, ये कॉलेज में आप जा रहे हो तो क्या क्या कोर्स कर सकते हो उस पर डिस्कस करेंगे हम लोग। उसके बाद आता है एडमिशन प्रोसेस, आपका एडमिशन कैसे इसमें मिल सकता है, क्या क्या प्रोसेस प्रोसेस है। उसके बाद आता है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, आप अगर कोई भी बीकॉम कर रहे हो, एमकॉम कर रहे हो, कोई भी चीज़ कोर्स कर रहे हो तो कुछ कब आप एलिजिबल होंगे, क्या क्या क्राइटेरिया है उस पर भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद फ़ीस, क्या फ़ीस है कॉलेज में आप पढ़ रहे हो तो क्या फ़ीस लगेगा उस पर भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने बताया था लोकेशन जानते हैं, लोकेशन ऑफ दिस कॉलेज, इसका लोकेशन है आप देख सकते हैं, एड्रेस क्या है, तेरह Surya Sen street, Lal Bazar, college square, Kolkata seven lakh twelve. तो ये आपका नॉर्मली कॉलेज स्क्वायर एरिया में पड़ता है। तो आप पूछेंगे कि कैसे जाए, तो इसलिए मैंने बता दिया कि नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, अगर आप ट्रेन लाइन की तरफ से आते हैं तो नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है इस कॉलेज का, वो है सियालदह। सियालदह में उतर के उसके बाद आप बाय बस बस से जा सकते हो। तो बाय बस से जाओगे या फिर अगर आप मेट्रो से जाना चाहते हो तो मेट्रो से nearest metro station M G road, और अगर बस से जाना चाहते हो तो nearest bus stop M G road bus stop है। तो सारे चीज़ बता दिया कैसे आप पहुंच सकते हो इस कॉलेज तक। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं हम लोग, कोर्स ऑफर। ये ऑब्वियसली ये कॉलेज में पढ़ोगे तो क्या क्या कोर्स है इस पर देख सकते हैं, नज़र डाल देते हैं। तो सबसे पहला बी कॉम, बी कॉम जनरल आप कर सकते हो। उसके बाद है B com honours, B com honours भी कर सकते हो। यही दो कोर्स था जो कि कॉलेज था। उसके बाद बता देते हैं एडमिशन प्रोसीडियर, एडमिशन कैसे होता है। तो सबसे पहला होता है application form फिल, फिल करना। उससे पहले भी आपको वेट करना है, जैसे कि जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ उस वक्त टेंथ ट्वेल्थ cbcs का भी बोर्ड कैंसिल हो चुका है और इसका भी वेस्ट बंगाल बोर्ड का भी ट्वेल्थ और टेंथ का बोर्ड कैंसिल हो चुका है। तो उसके बाद अब रिज़ल्ट आएगा, तो कुछ भी बेसिस पे आप बोर्ड अपना रिज़ल्ट ज़रूर बनाएगा। तो रिज़ल्ट जैसे ही बनता है उसके बाद ही कॉलेज उसके एक वीक दो वीक में फॉर्म निकाल देता है, तब आपको भरना है, क्योंकि विदाउट रिज़ल्ट आप फॉर्म नहीं भर सकते ना कॉलेज में, तो फॉर्म में आपको रिज़ल्ट मांगता है। इसलिए पहले वेट करिए इस, फिर आपको फॉर्म में एप्लीकेशन फिल फिल करना है। उसके बाद आता है आपको मेरिट लिस्ट। जैसे application form फिल करते हैं तो आपका मेरिट merit list निकलता है। उसके बाद आपको फ़ीस पेमेंट करना है। फ़ीस पेमेंट मतलब आई मीन कि एप्लीकेशन फ़ीस पे, पेमेंट करना है, जो कि फॉर्म का जो भी लगता है।
उसके बाद आपका एडमिशन शुरू, अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो कॉलेज मतलब लिस्ट वाइज स्टूडेंट लोग को बुलाता है कि हाँ फर्स्ट लिस्ट वाले बच्चे का एडमिशन इस दिन है, सेकंड लिस्ट वाले बच्चे का उस दिन है, ऐसे करके बुलाते हैं। तो आपका शेड्यूल दिया जाएगा कि किस दिन आपका एडमिशन होने वाला है। तो जिस दिन आपका एडमिशन होने वाला है तो आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा ही, क्या आप सही मार्क्स डाले हुए नहीं कॉलेज का फॉर्म में, सही नाम डाले हुए नहीं, वो सब वेरीफाइड होगा। सब कुछ वेरीफाइड होने के बाद आप फीस पेमेंट जो भी होता है कर देते हैं। उसके बाद फाइनल प्रोसीड्योर आप आपका एडमिशन हो जाता है। जो भी कॉलेज का आइडेंटिटी कार्ड, जो भी कुछ समथिंग फीस बुक प्रोस्पेक्टस रहता है वो कॉलेज दे देता है और आपको एक आप फाइनली कॉलेज में एडमिट हो जाते हैं। एडमिशन प्रोसेस समझ चुके हैं हम लोग city college of commerce का। उसके बाद देखते हैं क्राइटेरिया क्या है। बी कॉम ऑब्वियसली इसमें बी कॉम हो रहा था, क्या क्या बी कॉम का क्राइटेरिया है। तो ये नॉर्मल है, आपको ट्वेल्थ पास करके रहना होगा या फिर इसका इक्विवेलेंट, और उसके बाद इक्विवेलेंट इस साल 2021। और इसमें फाइव ईयर्स से हम इसलिए लिखे हैं क्योंकि आप मानिए 2010 में बी ट्वेल्थ पास किए और इस समय आप बी कॉम करना चाहते हो तो पॉसिबल नहीं है। सी यू मतलब कैलकाटा यूनिवर्सिटी के अंदर सारा कॉलेज आता है तो वो सिर्फ पाँच साल का ग्रांट देता है। मीन्स आई मतलब 2016 से 2021 के बीच वाले ही बैच इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, ना उससे पहले वाले नहीं ले सकते। आप सोचेंगे 2015 तो नहीं हो पाएगा, तो 15 वाले पास स्टूडेंट अभी अप्लाई नहीं कर सकते हैं बी कॉम के लिए। उसके बाद आता है फोर्ट जनरल कैटेगरी। अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो मिनिमम 45% आपको लाना ही पड़ेगा। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से ओ बी सी या फिर एस सी एस टी तो आपको 40% लाना पड़ेगा, आप चाहे कोई भी कोर्स करो। तो क्राइटेरिया तो समझ गए क्या। अब आते हैं फ़ीस। एडमिशन टाइम आपको क्या कितना फ़ीस देना पड़ता है, फ़ीस के नज़र डालते हैं। अगर आप बी कॉम ऑनर्स कर रहे हैं तो चार हज़ार चार सौ दस एज़ पर इसका वेबसाइट की तरफ। इसके वेबसाइट में जैसे इस, इस ये जो भी मैं फ़ीस लिख रहा हूँ सब उनके वेबसाइट का सोर्स है, उसी में देख के मैं बोल रहा हूँ। और B com general, B com general में अगर आप लेते हैं तो चार हज़ार एक सौ सत्तर ये एडमिशन टाइम लिया जाता है। उसके बाद नॉर्मली पर मंथ आपका लगता है एटी फाइव ऑनर्स के लिए और सिक्सटी फाइव जनरल के लिए, जो कि बहुत चीप है। उसके बाद आते हैं अपडेट ऑन application form. अगर आपको कोई लग, आप लोग बहुत जन कमेंट करते हैं कि मेरा application form कब निकलेगा, तो वेट एंड वॉच। जैसे ही आपका रिजल्ट निकले इसके विद इन फिफ्टीन डेज़ में application form आउट होगा और मैं तुमको इन्फॉर्म करूँगा पर्सनली। अगर आपको चाहिए मैसेज तो आप व्हाट्स मीन्स कि आपका व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट या कुछ भी कॉन्टैक्ट आप मुझे शेयर कर सकते हो कमेंट में, नहीं तो मैं खुद एक वीडियो बनाऊँगा और उसमें डाल दूँगा सारा कि application form कैसे फिलअप करना है और आया कि नहीं आया तो आया तो बताऊँगा, ठीक है। तो आपको कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा जब तक आपको मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो वीडियो का नोटिफिकेशन ऑन करिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको डेली अपडेट मिलता रहे। Thank you so much for watching. अगर आपको इस वीडियो पसंद आया, अगर, अगर कोई और कॉलेज का रिव्यू चाहिए तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट में, मैं ज़रूर पूरा करूँगा उसका आपका विश।